Welcome student, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel The Winning Edge में। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो हमारे डेली लाइफ का एक बहुत ही बेसिक सा टॉपिक है। उस टॉपिक का नाम है लाइट। तो लाइट को अगर हम आम भाषा में अगर बोलचाल में ऐसे बोलते हैं तो लाइट को क्या कहते हैं हम? एक तो इलेक्ट्रिसिटी से आप कहते हो कि लाइट आ रही है, लाइट जा रही है, वो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, इलेक्ट्रिसिटी जा रही है। लाइट का एक सोर्स ऑफ एनर्जी है जो हमें एक आ, क्या करता है, एक provide sense of vision provide करता है कि हम एक ऐसा फॉर्म ऑफ एनर्जी है कि जिससे हम देखने की क्षमता जो हमारी, हम देख सकते हैं किसी भी चीज़ को, वो क्या कहलाती है, लाइट। अगर हमारे आसपास लाइट नहीं होगी तो हम क्या करेंगे, उस चीज़ को नहीं देख पाएंगे। जैसे कि डे और नाइट का हम एग्जांपल ले लेते हैं। तो नाइट में क्या होता है, किसी भी चीज़ की अगर आप किसी एक क्लोज रूम में, वहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट नहीं है, ना ही कोई बल्ब है, ना ही आपको कोई आ, स्टार्स की या मून की थोड़ी सी भी जो मून लाइट आती है वो भी नहीं है। एक क्लोज्ड वॉल, चार वॉल्स हैं, उसमें आप क्लोज रूम में बिल्कुल अंधेरा है, तो आप किसी भी चीज़ को देख नहीं पा रहे हैं। इसका मतलब क्या है, वहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट, आप आपके पास विजन आपका काम नहीं कर रहा है, यानी वहाँ पे क्या नहीं है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी नहीं है। लेकिन वो उल्टा उसके ही उल्टा किसी हम डे लाइट में है, किसी भी रूम में है, तो वहाँ पे हम चीज़ों को देख पा रहे हैं, अपने अगल बगल में क्या हो रहा है, तो हम जिस कारण से उस चीज़ को देख पा रहे हैं, जिस भी वजह से हम और चीज़ों को देख पा रहे हैं, अपनी हमारी आंखें कैप्चर कर पा रही हैं कि यहाँ पे ये है, तो उस फॉर्म ऑफ एनर्जी को हम क्या कहते हैं, लाइट। तो आज हम लाइट के बारे में ही पढ़ने पढ़ने वाले हैं। इसमें आगे और क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं लाइट की, क्योंकि ये हमारी एक डेली लाइफ का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है लाइट। तो उसका चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो मैंने डिफाइन किया था, light is a form of energy that causes the sensation of vision. Simple C definition है कि एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होती है लाइट, क्या करती है, जो एक सेंसेशन ऑफ विजन देती है, मतलब हमें देखने की क्षमता प्रदान करती है कि हम चीज़ों को देख पाएँ। और अच्छा, अब आगे different theories on the nature of light were proposed on the basis of the fact that energy can be transferred from one point to another either by particle motion और बाय वेव मोशन। तो अब अलग अलग साइंटिस्ट हुए, अलग अलग लोगों ने लाइट को अलग अलग अपनी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज बताई कि लाइट ये होती है, एक sense of sensation of vision होती है, एक पार्टिकल दूसरी जगह पे जाता है, दो तरीके के मोशन से, या तो पार्टिकल मोशन से जाता है या वेव मोशन से जाता है। तो ये कुछ थ्योरीज थी जो हमें लाइट के लाइट के बारे में हमारे साइंटिस्ट ने, पूर्वजों ने बताई। अच्छा, अब कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं लाइट की हमारी की प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, खासियत कि लाइट की क्या क्या खासियत हो सकती है। तो कुछ प्रॉपर्टीज़ में से क्या है, light travels in a straight line. तो जो हमारी लाइट है वो हमेशा क्या एक स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करेगा।
टेढ़ा मेढ़ा ट्रैवल नहीं करेगा। हाँ, अगर आप उसको मतलब वो अलग चीज़ है कि अगर आपके उसके बीच में कोई ऑब्स्टिकल लगा देते हैं तो वो ब्लॉक हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी या रिफ्लेक्ट हो जाएगी, वो अलग चीज़ है। लेकिन लाइट हमें हमारी क्या होती है, हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। उसके बाद क्या है, the speed of light is faster than sound, यानी कि हमारी जो साउंड की स्पीड है उससे स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा तेज़ है। आ, एक बेसिक सा एग्जांपल इसका ये है कि जैसे जब हम देखते हैं कि जब लाइटनिंग होती है, बिजली कड़कती है, कभी आंधी तूफान आता है, तो हमने देखा होगा कि हमें पहले बिजली कड़कती हुई दिखाई दे, लाइटनिंग दिखाई देती है, बिजली कड़कते हुए दिखाई जा देती है, फिर बादल गरजने की आवाज़ हमें क्या होता है बाद में सुनाई देती है। तो इससे क्या पता चलता है, देखो बादल गरजने की आवाज़ क्या हुआ, एक फॉर्म ऑफ साउंड हो गया, फॉर्म ऑफ एनर्जी क्या है उसमें, साउंड। और इसमें क्या बोलते हैं, बिजली कड़कते हुए दिखाई देना क्या है, फॉर्म ऑफ एनर्जी क्या है उसमें, सेंस ऑफ विजन दे रहा है जो, वो तो सेंस ऑफ हियरिंग दे रहा है साउंड हमें, तो और सेंस ऑफ विजन से हमें क्या दिख रहा है कि लाइट चमकते हुए दिख रही है। तो इससे क्या पता चलता है, हमें पहले लाइट दिखी, क्योंकि देखो का, का, मतलब उन दोनों का एक ही टाइम पे हुआ, वो बिजली भी एक ही टाइम पे फ्लैश हुई और आवाज़ भी सेम टाइम पे आई, लेकिन हम तक क्या पहले पहुंचा, बिजली पहले पहुंची, हमें लाइटनिंग पहले दिखाई दी। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है, हमेशा स्पीड ऑफ साउंड से ज़्यादा होता है, इसीलिए हमें जब भी बिजली कड़कती है तो पहले क्या सुनाई पहले क्या दिखाई देता है, पहले हमें बिजली कड़कते हुए चमकते हुए दिखाई देती है, उसके बाद क्या, बादलों की गर्जन यानी कि क्लाउड बस्टिंग बाद में हमें सुनाई देती है। अच्छा, इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। रिफ्लेक्शन का आपको मतलब पता ही है कि किसी भी चीज़ से टकरा के फिर वापस उसी डायरेक्शन में आ जाना, रिफ्लेक्ट हो जाना, किसी एक एंगल से रिफ्लेक्ट हो जाना, इसको आगे हम डिटेल्स में भी पढ़ेंगे। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट एक प्रॉपर्टी है, इसे भी हम आगे डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। डिस्पर्जन ऑफ लाइट है, ऐसे ही आपका डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है, पोलराइजेशन ऑफ लाइट है और इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। ये छः सात जो आठ प्रॉपर्टीज है हमारी लाइट की, ये ही आगे आपको अभी पढ़नी है डिटेल्स में, और ये हमारी इस टॉपिक की काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं। और यहाँ पे हम इसे पूरे को समाप्त करेंगे इस लाइट के प्रॉपर्टीज़ को। अच्छा, तो चलिए हम बात करते हैं इसकी पहली प्रॉपर्टी क्या थी हमारी रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की। तो जैसे कि हमारी डेफिनेशन बता रही है, reflection is the phenomenon in which light travelling in one medium incident on the surface of another returns to the first medium obeying the laws of reflection. अच्छा, तो क्या कह रही है डेफिनेशन? डेफिनेशन कह रही है हमारी रिफ्लेक्शन वो फिनोमिना है, वो सिद्धांत है कि जिसमें एक आ, कोई एक सोर्स ऑफ लाइट है, लाइट मतलब लाइट एक ट्रेवल कर रही है एक मीडियम से वो दूसरे मीडियम पे टकरा रही है। जैसे कि आप यहाँ पे इमेज में देख रहे होंगे, इसमें पहला मीडियम क्या है, यहाँ पे ये सोर्स ऑफ लाइट यहाँ से आ रहा है टॉर्च से, यानी एयर के थ्रू आ रहा है। ये आप देख रहे हो इसे, ये जो यहाँ से आ रहा है ये किसके थ्रू आ रहा है, एयर के थ्रू आ रहा है। तो यहाँ पे सोर्स मीडियम क्या है, यहाँ पे एयर है। उसके बाद ये कहाँ पे इस ग्लास पैनल पे टकरा रहा है, इस ग्लास पैनल पे टकरा रही है, तो यानी ये मीडियम क्या हो गया, दूसरा हो गया मीडियम। और फिर से क्या कह रहा है वो, रिफ्लेक्ट होने के बाद फिर से फर्स्ट मीडियम में चली जाएगी। तो फर्स्ट मीडियम क्या था हमारा, एटमॉस्फेयर यानी एयर में, यानी फिर से देखो यहाँ से ये टकराई यहाँ पे और सीधे यहाँ पे चली गई।
ये यहाँ से सीधे आई और ये यहाँ पे सीधे चली गई, हमने यहाँ से इंसिडेंट करा और सीधे यहाँ पे चली गई। अच्छा, अब ये एक इसका लॉ भी है कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का हमें लॉ क्या कहता है, according to the laws of reflection क्या है, the incident ray, the reflected ray and the normal to the surface at the point of incidence all lie in the same plane. यानी कि क्या कह रहा है हमारा, जो हमारी इंसिडेंट रे है, इसमें से हमारी इंसिडेंट रे कौन सी है, ये वाली जो यहाँ से टॉर्च से निकल रही है, ये वाली आपकी क्या है, इंसिडेंट रे। ये जो आपकी यहाँ पे दिख रही है ये क्या है आपकी इंसिडेंट रे। यानी इंसिडेंट का रे का मतलब क्या हुआ, जो सरफेस पे पड़ेगी, जो रे आपकी सरफेस पे पड़ रही है, यानी यहाँ से ये इंसिडेंट हुई। उसके बाद क्या कह रहा है, incident ray, the reflected ray and the normal. अच्छा, अब ये इंसिडेंट हुई, रिफ्लेक्टेड कौन सी, ये जो यहाँ से टकराने के बाद रिफ्लेक्ट हो रही है, तो ये वाली कौन सी है हमारी रिफ्लेक्टेड रे है, ठीक है। और नॉर्मल क्या है, नॉर्मल इन दोनों के बीच की रे है, मतलब जिस एंगल पे ये टकरा रही है, ये बीच वाले में टकरा रही है ना, देखो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई, ये पॉइंट जो बना, तो इस पॉइंट से अगर हम परपेंडिकुलर डालते हैं तो ये क्या कहलाती है हमारी, नॉर्मल कहलाती है, ठीक है। मतलब कि जिस पॉइंट पे मेरी इंसिडेंट रे टकराई और जिस पॉइंट से मेरी रिफ्लेक्ट हुई, वो पॉइंट तो हमारा कॉमन पॉइंट है। अगर मैं इस पॉइंट से एक परपेंडिकुलर डाल देता हूँ तो ये हमारा क्या बन जाएगा, नॉर्मल बन जाएगा, नॉर्मल रे, ठीक है। तो क्या कह रहा है पहला लॉ हमारा रिफ्लेक्शन का, the incident ray, the reflected ray and the normal to the surface at the point of incidence all lie in the same plane. यानी कि ये तीनों किसमें, सेम प्लेन में लाई करेंगे। तो सेम प्लेन क्या है यहाँ पे देखो, ये तीनों यहाँ पे एक ही प्लेन है ना इनका, तीनों एक ही उसमें लाई कर रहे हैं। अच्छा, अब दूसरा लॉ क्या कहता है, the angle of incidence is equal to the angle of reflection. Simple सी बात है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो हमारा होगा, यहाँ पे ये वाला एंगल अगर आप देख रहे हो, अगर आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ये वाला एंगल, मैं यहाँ पे क्लियर करके, ये वाला एंगल जो आपको देखो यहाँ से ये ल-, यहाँ से आपकी क्या हुई, ये वाली रे आई यहाँ पे, ठीक है, आपकी ये वाली रे इंसिडेंट हुई यहाँ पे ऐसे, और यहाँ पे क्या था आपका नॉर्मल था, तो एक ये इस परपेंडिकुलर के साथ ये एंगल बना रही है। तो ये क्या कह रहा है ये लॉ हमारा, जो हमारी इंसिडेंट रे होगी, यानी कि हमने इंसिडेंट करी एक रे ऑफ लाइट, वो किसके बराबर होगी, उसका एंगल जो परपेंड नॉर्मल के साथ जो उसका एंगल बन रहा होगा वो हमेशा किसके इक्वल होगा, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। यानी कि जो रे मेरी रिफ्लेक्ट हुई, जो रे मेरी रिफ्लेक्ट हुई ये वाली, ये जो रो मेरी इसके साथ नॉर्मल के साथ ये वाली रिफ्लेक्ट हुई, तो ये जो एंगल था मेरा इंसिडेंट और नॉर्मल के बीच में वो किसके इक्वल होगा, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में। समझ रहे हो आप, मतलब कि the angle between the incident ray, ये वाली आपकी इंसिडेंट रे है, एंड द नॉर्मल, ये आपके नॉर्मल है, इज ऑलवेज इक्वल टू, यानी अगर मैं इसे एंगल ए नाम ले लेता हूँ, एंगल ए हमेशा किसके बराबर होगा, अगर मैं इसे एंगल बी नाम दे देता हूँ, एंगल बी के। अब एंगल मेरा किस किस के बीच में बन रहा है, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में बन रहा है, और मेरा एंगल भी किसके बीच में बन रहा है, नॉर्मल के और रिफ्लेक्टेड रे, रे के बीच में। यानी कि हमारा सेकेंड लॉ ऑफ लाइट क्या कहता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का सेकंड लॉ क्या कहता है, the angle of incidence is always equal to, is always equal to the angle of reflection. हाँ, अगर आप इधर से भी डालोगे ये रे तो ये यहाँ से हो जाएगी, हमेशा इक्वल होगा। आप यहाँ से भी डालोगे तो ये यहाँ पे आ जाएगी, ऐसे हमेशा ये सारे एंगल किसी से भी आप इंसिडेंट करवा दो, एंगल हमेशा क्या आएगा आपका, इक्वल ही आएगा। इतनी बात समझ में आ गई आपको? चलो ये तो हमारा हो गया फर्स्ट लॉ, मतलब फर्स्ट प्रॉपर्टी ऑफ लाइट। अच्छा, अब दूसरी प्रॉपर्टी क्या है हमारी लाइट की, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन में अभी आप यहाँ पे डिफरेंस समझना। Refraction is a phenomena in which there is a change in the speed of light as it travels from one medium to another and there is a bending of the ray of light. तो क्या कह रहा है, रिफ्रैक्शन कौन सा फिनोमिना है? रिफ्रैक्शन वो फिनोमिना है लाइट का जिसमें कि एक लाइट एक फेज से, मतलब कि change in the speed of light as it travel from one medium, या फिर एक फेज या एक मीडियम से। यहाँ पे क्या था आपका मीडियम, एयर है, यहाँ पे ये मीडियम क्या है आपका भी एयर है मीडियम, और यहाँ पे क्या है ये वाटर है आपका नीचे, ठीक है। अब एयर और वाटर तो दो अलग अलग मीडियम हो गए, तो हमारा फिनोमिना क्या कह रहा है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट हमारा क्या कह रहा है कि जब आपकी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आपकी जो इंसिडेंट रे है, जो आपकी लाइट वाली रे है, जैसे कि आपने यहाँ से टॉर्च की रोशनी डाली यहाँ पे, ठीक है, तो आपकी इंसिडेंट रे की क्या हो जाएगी स्पीड, जो आपकी एयर में थी ना, एक तो स्पीड आपकी स्लो हो जाएगी, यानी कि जितनी अगर मेरी एयर में इसके वन किलोमीटर पर आवर थी, ठीक है, वन किलोमीटर पर आवर, यानी कि मैंने टॉर्च से लाइट मारी तो एक घंटे में मेरी वो टॉर्च की लाइट कितनी, एक किलोमीटर का डिस्टेंस एयर में कवर कर रही है। लेकिन जैसे ही वो टॉर्च की लाइट पानी के अंदर घुसती है तो क्या हो जाएगी, वो स्लो हो जाएगी, यानी कि कम हो जाएगी, यानी वो हो जाएगी कितना, zero point five kilometre per hour हो जाएगी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको? मतलब मैं बस ये किलोमीटर वाला तो एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बस एक आपको ये समझना है कि जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आपकी सोर्स ऑफ लाइट जाएगी तो उसकी स्पीड, पहला तो वो होगा कि उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी। दूसरी बात क्या कह रहा है, one medium to and there is a bending of the ray of light. जो आपकी रे ऑफ लाइट होगी वो क्या होगी, बेंड होगी। देखो अब आप ये देख रहे हो, ये आपकी रे ऑफ लाइट यहाँ से क्या कर रही है, यहाँ से जा रही है आपकी रे ऑफ लाइट, ये जा रही है, देखो आपका ये जा रही है। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे जब आप ये इमेज में देख रहे होगे ये वाली थोड़ी सी ऐसे आ गई। अगर इसे देखो, अगर ये सीधी जाती तो ये सीधी कैसे जाती है आपकी, सीधी तो ये ऐसे जा रही थी ना, देखो ये जा रही है आपकी और ये ऐसे निकल जाती, ये अगर मैं सीधी करता। लेकिन ये क्या था हमारा मीडियम, एयर था, और ये वाला क्या है मेरा मीडियम, वाटर है, यानी अलग अलग मीडियम है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये मेरी इंसिडेंट की मैंने रे, तो ये सीधी जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे मीडियम, अगर ये दोनों एयर में ही होता तो ये सीधी जाती, लेकिन यहाँ पे मीडियम क्या हो गया, चेंज हो गया। तो ये क्या हुई यहाँ पे, ये देखो रिफ्रैक्ट हो गई है, मतलब बैंड हो गई लाइट। तो ये क्या है हमारा रिफ्रैक्शन का फिनोमिना है कि जब आप एक मीडियम से दूसरे मीडियम में इंसिडेंट करोगे रे को तो क्या होगा आपका, रिफ्रैक्ट हो जाएगी लाइट। और यहाँ से तो आप देख ही रहे हो अगर रिफ्लेक्ट होगी तो ये इक्वल किसके आ रहा है, इस एंगल के बराबर आ रहा है। तो ये रिफ्लेक्शन में तो ये दो एंगल हमारे इक्वल आ रहे हैं। तो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन में आपको अंतर पता चल गया होगा कि रिफ्लेक्शन में रिफ्लेक्ट होती है, angle of incident is equal to always angle of reflection होता है। इसमें क्या होता है रिफ्रैक्शन में, जब आप एक मीडियम से दूसरे मीडियम में अपनी लाइट को इंसिडेंट करवा रहे हो तो वो क्या हो जाएगी, एक तो स्लाइटली बेंड हो जाएगी और उसकी speed, travelling speed of light जो होगी वो क्या हो जाएगा, वो थोड़ा सा आ, कम हो जाएगी। मतलब कि अगर एयर में थी वहाँ पे ज़्यादा स्पीड से ट्रैवल कर रही थी और जैसे ही आपकी वाटर में गई वहाँ पे क्या हो गई, थोड़ी सी स्लो हो गई लाइट की स्पीड। अच्छा, अब refracted ray obeys the following laws. अब इसके लॉज हैं रिफ्रैक्शन के, ठीक है। तो क्या कह रहा है, पहला लॉ क्या कह रहा है, the incident ray, the refracted ray and the normal to the surface at the point of incidence all lie in the same plane. जैसा कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन था पहला था, ऐसे ही लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन का भी पहला लॉ दोनों का क्या है, सेम। यानी कि क्या कह रहा है हमारा, incident ray, refracted ray and the normal all lies in the same plane, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको। यानी कि incident ray, reflected, incident ray, refracted ray and the normal all lies in the same plane. तो इसका तो पहले ही वाला जो आपका नियम था एंगल, मतलब लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन का, सेम उसी की तरह लॉ, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में भी उसका ही फर्स्ट लॉ उसका दोनों का सेम है। अच्छा, अब सेकंड लॉ क्या कह रहा है, For the given pair of media and for the light of the given wavelength, the ratio of the sine of the angle of incident to the sine of the angle of refraction is always a constant. यानी कि इसमें क्या कह रहा है, एक गिवन पेयर ऑफ मीडियम है and for the light of the given wavelength, एक वेवलेंथ की आपके पास क्या है, लाइट है आपके पास इंसिडेंट रे करने की गिवन वेवलेंथ आपके पास एक, the ratio of the sine of the angle of incidence to the sine of the angle of refraction is always a constant. यानी कि जो कि आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस है एंड एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो आपका नॉर्मल के साथ बन रहा है, ये आपकी नॉर्मल है ना, सॉरी ये थोड़ी टेढ़ी होगी, ये आपकी जैसे कि यहाँ पे मैं आपको ये नॉर्मल वो बना रहा हूँ एक लाइन, ये आपका नॉर्मल है, ठीक है, और ये एक आपकी ये जा रही है, तो जो आपका ये वाला एंगल बन रहा है इसके और इसके बीच में, और इसका रेशो क्या होगा हमेशा ए अपॉन बी, इसे मैं मान लेता हूँ ए अपॉन बी हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट के बराबर होगा। सी को मैंने क्या मान लिया, कांस्टेंट होगा, यानी कि हमेशा कांस्टेंट के बराबर इसकी वैल्यू आएगी। Sine of angle A to the sine of, वही sine A upon sine B, ये आपका क्या हो जाएगा, साइन एक ट्रिग्नोमेट्री टर्म है, sine A upon sine B कितना हो जाएगा, इक्वल्स टू हमेशा क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। इतनी बात समझ में आ गई आपको। उसमें क्या था, angle of incident is equal to कितना था, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। और इसमें क्या है, इसमें दोनों का रेशो, एक तो है जो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंट बन रहा है उसके साथ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बन रहा है, उनका क्या है, उनका साइन का रेशो कितना आएगा, हमेशा कांस्टेंट आएगा। इतनी बात समझ में आ गई। दूसरे लॉ की, एक हमारा हमने क्या पढ़ लिया अभी, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट और रिफ्रैक्शन लाइट, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, दोनों में क्या डिफरेंस था। पहला लॉ तो दोनों में लगभग लगभग सेम है, बस उसमें रिफ्लेक्शन है, इसमें रिफ्रैक्शन है। और दूसरे में क्या है, उसमें angle of incidence is equals to क्या हो जाता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो जाता है। और इसमें क्या हो जाता है आपका जो रेशो है आपका इंसिडेंट एंगल का और रिफ्रैक्टेड एंगल का, वो क्या हो जाता है हमेशा कांस्टेंट। आगे बढ़ते हैं, अब आता है हमारा डिस्पर्जन ऑफ लाइट। तो डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या कहता है, the splitting of a ray of white light into its constituent colour is called dispersion. यानी कि जब आप एक व्हाइट लाइट को एक प्रिज्म से, ये प्रिज्म है आपका, ये थ्री डी शेप होती है एक ट्रायंगुलर, अगर आपने देखा होगा पिरामिड टाइप का, वैसे ही होता है, प्रिज्म है ये। तो जब आप एक व्हाइट लाइट को क्या करोगे, एक किसी भी सॉलिड सरफेस पे डालते हो, तो यहाँ से ये क्या होगी, बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट कलर में बढ़ जाएगी। यानी आपकी एक मान लो कि अगर आपने व्हाइट लाइन डाली और आपको मल्टी कलर्स दिखने लगेंगे, उसके क्या डिस्पर्जन होने, मतलब डिस्पर्जन का मतलब एक तरीके से क्या होता है, अभी तो व्हाइट लाइट थी, देखो यहाँ पे आपको इमेज से भी पता चल रहा होगा, जब ये व्हाइट लाइट थी तो क्या था, यहाँ पे सिर्फ एक रे टाइप की आपको दिख रही है यहाँ पे व्हाइट की, लेकिन डिस्पर्स का मतलब क्या होता है, फैल जाना। जैसे ये डिस्पर्स हुई यहाँ पे इस सरफेस से टकराने के बाद, ये जैसे ही डिस्पर्स हुई तो क्या हुआ, एक तो देखो आपको अभी यहाँ पे आपको एक बार जब ये यहाँ से एंगल देखो, यहाँ से थोड़ा सा टेढ़ा दिख रहा होगा, तो जब डिस्पर्स हुई लाइट तो यानी कि बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में बढ़ गई और आपको क्या दिखा विजन में आपके क्या है, व्हाइट लाइट के बदले आपको क्या दिखा, आप एक बार बहुत सारे कलर्स दिखे। एक आप ये प्रैक्टिकल भी आपका होता है तो आप ये एक बार ट्राई करके भी देख सकते हैं। आप ये प्रिज्म रख सकते हो, आप इस पर एक इंसिडेंट व्हाइट लाइट करना, जब ये डिस्पर्स करेगी तो मल्टी कलर्स आपको दिखाई देंगे। तो ये ये हमारा हो गया तीसरा phenomena of light, properties of light का तीसरा फिनोमिना। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अब डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या कहता है, the phenomena of bending of light around corners of small obstacles and hence its encroachment into the region of the geometrical shadow is called diffraction. अच्छा, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या कह रहा है हमारा, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट हमारे बता रहा है कि the phenomena of bending of light around corners of small obstacles, यानी कि देखो यहाँ से जब आपकी लाइट गई है, सोर्स ऑफ लाइट है आपका यहाँ पे, ठीक है, ये आपका क्या है, सोर्स ऑफ लाइट है यहाँ पे। तो यहाँ से जब आपने लाइट की तो देखो ये ऑब्स्टिकल है आपका, तो देखो थोड़ी तो यहाँ से निकल जाएगी आपकी लाइट, लेकिन यहाँ से क्या होगी, इसके जो ये कॉर्नर्स होगी ना, यहाँ पे आपकी लाइट क्या हो जाएगी, बैंड हो जाएगी। यानी कि जैसे आपने देखा होगा ना कि आपने जैसे क्या करा, एक बॉक्स टाइप का लिया, उसमें बीच में से होल किया आपने, अगर आप किसी लाइट को दे डाल रहे हो उसमें से, उसके बीच में से सोर्स ऑफ लाइट जा रही है तो थोड़ी सी तो निकल जाएगी आपकी, लेकिन थोड़ा सा क्या होगा, थोड़ी सी मतलब कि जो उसके कॉर्नर से टकराएगी तो वो एंगल भी बदल देगी उसका, या तो वो नीचे को दब जाएगी या ऊपर को आ जाएगी। तो वही सेम फिनोमिना है। क्या है? The phenomena of bending of light around corners of small obstacles and hence in encroachment into the region of the geometrical shadow. यानी कि जब आपकी वो लाइट डिफ्रैक्ट हो जाएगी तो वो क्या, जो आपका ऑब्स्टिकल है उसकी शेडो पे पड़ेगी वो लाइट। मतलब कि जैसे कि आपका ये वाला ऑब्स्टिकल था, ठीक है, मान लिया इसकी शेडो यहाँ पे बन रही है, तो जब ये डिफ्रैक्ट हुई, यहाँ से डिफ्रैक्ट हुई लाइट, और यहाँ से क्या होगी, जो इस ऑब्जेक्ट की शेडो पड़ेगी ना, उस शेडो में इंक्रोच कर जाएगी, उस शेडो में पड़ने लगेगी। इतनी बात समझ में आ गई आपको कि जब भी आपके पास कोई स्मॉल ऑब्स्टिकल है उसके कॉर्नर से जब भी लाइट का बैंड होगा और वो क्या उस ऑब्जेक्ट की ही शेडो में पड़ने लगेगी वो लाइट, तब आपका क्या कहलाएगा, डिफ्रैक्शन ऑफ, उस फिनोमिनन को हम क्या कहेंगे, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। इतनी बात समझ में आ गई, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? ठीक है, कुछ नहीं है, सिंपल सी डेफिनेशन है, bending of light around corners of small obstacles and hence its encroachment in the region of the geometrical shadow. Geometrical shadow किसकी, सेम उसी ऑब्जेक्ट की जिसके जो ऑब्स्टिकल बनाया गया था। इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है, पोलराइजेशन ऑफ लाइट। अच्छा पोलराइजेशन ऑफ लाइट क्या है, normal light vibrates in all direction perpendicular to the propagation of light. If the light is constant to vibrate in only one particular plane then the light is called polarized. यानी कि देखो लाइट तो किसी भी डायरेक्शन में ट्रैवल कर सकती है, ठीक है, लेकिन अगर आपकी पोलराइज्ड लाइट कौन सी कहेगी, जो आपकी सिर्फ एक प्लेन में ही परपेंडिकुलर चलेगी। जैसे कि आपका एक इधर से ये प्लेन है, ठीक है, यहाँ से आपका एक यहाँ तक प्लेन है, ओके, ये आपके इसके बीच का परपेंडिकुलर डाल दिया, आ, मतलब ये आपका परपेंडिकुलर है, तो यानी देखो ये ऐसे ऐसे ट्रेवल कर रही है आपकी लाइट, मतलब कि एक प्लेन के बीच में ही जब आपकी लाइट ट्रेवल करती है तो वो क्या कहलाती है, पोलराइज्ड लाइट कहलाती है। और फिनोमिना उसका क्या कहलाता है, उस तरीके को क्या कहते हैं, पोलराइजेशन कहते हैं। देखो यहाँ पे जैसे कि आपकी डेफिनेशन में लिखा है ना, if the light is constant to vibrate in only one particular plane, एक पर्टिकुलर प्लेन आपको दिया गया है उसी में ही लाइट को ट्रेवल करवाना है। वैसे तो वाइब्रेशन मोशन से चलती है लाइट, तो क्या होता है कि एक ही प्लेन में जब आपकी लाइट ट्रेवल करेगी तो वो क्या कहलाएगी, आपकी पोलराइज्ड लाइट कहलाएगी। और उसी तरीके को हम क्या बोलेंगे, उसी फिनोमिनन को क्या बोलेंगे हम, पोलराइजेशन बोलेंगे। इतनी बात समझ में आ गई। पोलराइजेशन किसे बोलेंगे, जो हमारी लाइट ट्रेवल कर रही है उसे तो हम क्या बोलेंगे, पोलराइज्ड लाइट, लेकिन जो वो हमें ट्रेवल करते हुए दिख रही है उसे क्या बोलेंगे, मेथड को क्या बोलेंगे, पोलराइजेशन बोलेंगे। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या है interference of light. Interference of light क्या है, interference is the phenomena of modification in the intensity of light due to redistribution of light energy in the region of superposition of two or more light waves. यानी इंटरफेरेंस ऑफ लाइट क्या कह रहा है कि वो वो फिनोमिना है जिसमें हम modification in the intensity of light, intensity of light का मतलब है कि कितनी ज़्यादा रोशनी देगी। अगर देखो आपके पास दो सोर्सेज हैं, यहाँ पे छोटी छोटी वेव्स हैं, ठीक है, एक आपकी ये जा रही है यहाँ पे ऐसे ऐसे, और ये एक ये जा रही है। अगर मैं इन्हें दोनों को क्या करता हूँ, सुपर इम्पोज करता हूँ, यानी सुपर इम्पोज का मतलब क्या है, एक के ऊपर एक को कर देता हूँ, तो क्या हो जाएगी ये इंटेंसिटी ऑफ लाइट क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी। देखो ना, पहले इंटेंसिटी ऑफ लाइट क्या थी, माइनस वन से वन तक जा रही है, यानी कम आपको दिखाई देगा, ज़्यादा तेज रोशनी नहीं होगी। और ये दूसरी भी थी, लेकिन मैंने जब दो सेम इंटेंसिटी की लाइट्स को क्या करा, सुपर इम्पोज कर दिया, मतलब एक के ऊपर एक को क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया, दोनों का सोर्स क्या कर दिया, मिला दिया, तो दोनों मिलके तो ज़्यादा ही रोशनी देंगी ना। पहले तो ये अलग अलग करके कम कम रोशनी दे रही थी, लेकिन जब मैंने इन्हें सुपर इम्पोज कर दिया, एक ही वो बना दिया, तो क्या हो जाएगा, ये एक ही, देखो ये दो लाइट वेव्स अलग अलग लाइट वेव्स हैं, ठीक है। अब इसमें से जैसे मैंने मान लिया, इसमें से हमें थोड़ी सी रोशनी आ रही है, जैसे मैंने मार दिया एक टॉर्च ये है, इसमें से इतनी रोशनी आ रही है, दूसरी टॉर्च ये है, इसमें से भी इतनी। अब मैं इन दोनों टॉर्चों को मिला दूंगा तो ये टॉर्च क्या हो जाएगी, इतनी और ज़्यादा रोशनी देने लगेगी ना। ऐसी क्या है इसमें, जब मेरे पास एक छोटी वेव थी, दूसरी भी लाइट ऑफ वेव छोटी थी, जब मैंने दो छोटी छोटी वेव्स को सुपर इम्पोज कर दिया, एक साथ मिला दिया, तो उसने क्या करा, एक बड़ी वेव का, एक बड़ी वेव में ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म हो गई, और इससे मुझे क्या आसानी हुई, ज़्यादा सोर्स ऑफ लाइट देखने को मिला, यानी कि हमें सो लाइट की ज़्यादा क्षमता कैपेसिटी देखने को मिली। इतनी बात समझ में आ गई आपको कि ये इंटरफेरेंस ऑफ लाइट क्या था। तो ये सोर्स ऑफ लाइट, ये जो हमारा लाइट था, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट, इस टॉपिक में आपका इतना ही था। Thank you so much.